कोवैक्सीन पर बोले स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया, आज WHO की मीटिंग, उसमें होगा फैसला। सीएम केजरीवाल ने किए रामलला के दर्शन, केजरीवाल ने साथ ही किया बड़ा ऐलान, सरकार बनी तो अयोध्या में रामलला को कराएंगे मुफ्त दर्शन। लखीमपुर केस पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई, यूपी सरकार बोली पत्रकार ड्राइवर की मौत से जुड़े सबूत जुटाना कठिन। देश में वैक्सीनेशन के 102 करोड़ डोज का आंकड़ा पार, रिकवरी रेट 98.19% पहुंचा। शेयर बाजार हरे निशान में सेंसेक्स 30 अंक की तेजी के साथ खुला। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ श्वेता गर्ग और आप देख रहे हैं prime tv. आइए नजर डालते हैं Uttar Pradesh की कुछ खास खबरों पर। सिद्धार्थनगर में विश्व के शक्तिशाली नेताओं में शुमार प्रधानमंत्री के आगमन को देखते हुए सुरक्षा व्यवस्था पहले से ही सख्त हो गई है। एसपीजी, एनएसजी सहित अन्य सुरक्षा एजेंसियों ने सुरक्षा की कमान पहले ही संभाल ली थी, मगर सोमवार को कार्यक्रम को देखते हुए सुरक्षा व्यवस्था कड़ी हो गई थी। वहीं पीएम मोदी के कार्यक्रम में उत्साहपूर्वक शामिल होने आशा और संगनी होने जा रही थी, जिसके बाद पुलिस प्रशासन ने उन्हें अंदर जाने से रोक दिया। वहीं इसकी वजह से आशा संगनी नाराज हो गई और जिसके बाद सीएमओ कार्यालय पर नाराज आशा और संगनी ने अपनी ड्रेस को जलाकर विरोध जताया।
आशाओं का परिधान की जब कोई इज्जत ही नहीं है तो क्या करेंगी पहन के। आज हम लोग आए थे कलेक्टर यहाँ पे मोदी जी के से मिलने या उनका भाषण सुनने आए थे, उनको देखने आए थे। हम लोग इतना उत्साहित थे, कल करवा चौथ था, हम लोग ने पारण भी नहीं किया, हम लोग आए थे मोदी जी से मिलने, मगर हम लोग को ड्रेस के वजह से अंदर एंट्री नहीं करने को मिली।
ऐसा क्या कारण था? प्रशासन के कौन से रोक रहे थे आप लोगों को?
सर वहाँ जो बैठे थे इंस्पेक्टर वगैरह, वो कह रहे थे कि डीएम साहब का सख्त आदेश है कि आशा बहुएं अंदर ना जाएं।
हम लोग रात दिन काम करते हैं, उसके को हम लोग भुला कर हम लोगों को आज बहुत खुशी थी कि उनके पास दर्शन मिल जाएगा, हम लोग भेंट कर लेंगे। और ड्रेस में हम लोग आए, ड्रेस के नाकाते से जब ड्रेस के हम लोगों का कोई मान्य नहीं है तो ड्रेस इसीलिए हम लोगों ने जरा दिया, ड्रेस के नाते अंदर हलने नहीं दिए हैं।
यानी ड्रेस का बहिष्कार आप लोग कर रहे हैं यानी मोदी जी।
जी।
ताजनगरी आगरा में पुलिस अभिरक्षा में हुई अरुण वाल्मीकि की मौत का मामला पेचीदा होता जा रहा है। अरुण वाल्मीकि को न्याय दिलाने के लिए Uttarpradesh नगर निगम जल कल विभाग कर्मचारी संघ ने भी अब हुंकार भर दी है। नगर निगम कर्मचारियों ने आगरा नगर निगम परिसर के शहीद स्मारक तक कैंडल मार्च निकाला। अरुण वाल्मीकि को न्याय दिलाने की उठाई है मांग, जहां साथ ही भीख नहीं इंसाफ चाहिए के नारे भी लगाए।
देखिए, 19 तारीख को हमारे वाल्मीकि समाज के एक भाई की पुलिस प्रशासन के द्वारा मार मार करके हत्या कर दी गई और उसी 19 तारीख से लेकर आज तक पुलिस प्रशासन के द्वारा और सरकार के द्वारा निरंतर परिवार को, पीड़ित परिवार को और वाल्मीकि समाज को गुमराह किया जा रहा है। उसी से हाथ होकर के आज वाल्मीकि समाज के युवाओं ने और हमारे Uttarpradesh नगर निगम जलकल विभाग कर्मचारी संघ ने आज ये कैंडल मार्च निकाला है और सभी के द्वारा ये फैसला लिया गया है कि यदि 24 घंटे के अंदर दोषी पुलिस वालों के खिलाफ नामजद 302 मुकदमा नहीं होता है और हमारे भाई अरुण वाल्मीकि के ऊपर जो झूठा आज चोरी का आरोप लगाया नहीं हटाया जाता है, तो हम लोग 27 तारीख से आगरा के अंदर काम बंद हड़ताल करेंगे और इस पुलिस प्रशासन को भी दिखा देंगे कि अगर पुलिस अपनी ताकत दिखा रही है तो सब।
आजमगढ़ के विधानसभा सगड़ी बसपा प्रभारी प्रत्याशी शंकर यादव ने अपने विधानसभा क्षेत्र के हरैया ब्लॉक के बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में जनसंपर्क किया। बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में बाढ़ से होने वाली परेशानियों से आम जनमानस में रूबरू हुए। लोगों ने अपने नेता को अपनी व्यवस्था सुनाई है और बाढ़ में होने वाली परेशानियों से भी अवगत कराया है।
बाढ़ इतनी तेज आ गई है कि लोगों को समझ में नहीं आया कि मतलब कैसे पानी आ गया। और इतनी स्थिति कि सब लोग अपना जो राशन पता है थोड़ा बाहर सुखवा उखवा रहे थे, सब डूब गया उसमें, गेहूं सड़ने लगा है पानी से। और सरकार जो है सोई हुई है, न तो एसडीएम साहब वहाँ गए, न तहसीलदार अभी गए, न नाव लगी। तो कहिए कि नाव थोड़ा गांव के लोग प्राइवेट अपना रखे हैं, उसी से लोग आना जाना शुरू किए हैं। और लोग बीमार जो लोग हैं उनकी परेशानी हो रही है कि कोई साधन नहीं, तो एक ही नाव गांव के लोगों को ले आ रही है, फिर जा रही है, फिर अब कल एक सर्प किसी को नस लिया था, किसी तरह से लोग 12 बजे रात में लेके बाहर आए और जा करके द्वारी घाट की वहाँ क्या।
आजमगढ़ के जयनपुर बाजार में कुशीनगर जाते हुए प्रदेश उपाध्यक्ष ए.के. शर्मा का भाजपा कार्यकर्ताओं ने जोरदार स्वागत किया। इस दौरान मुकुल राय के आवास पर पत्र प्रतिनिधियों से वार्ता करते हुए प्रदेश बीजेपी उपाध्यक्ष डॉक्टर ए.के. शर्मा ने कहा कि जनपद ही नहीं पूरे प्रदेश में भाजपा मजबूती से आगे बढ़ रही है और 2022 विधानसभा चुनाव में भाजपा के आसपास कोई नहीं है। प्रदेश और देश के विकास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और योगी आदित्यनाथ के संरक्षण में तेजी से हो रहा है। जहां अपराधी और माफिया जेल कैद में बंद हैं, तो वहीं प्रदेश का विकास तेजी से हो रहा है।
प्रबुद्ध सम्मेलन है और अन्य भी कुछ कार्यक्रम हैं, लेकिन इस अवसर का लाभ लेते हुए पूर्वांचल के कई जिले जैसे कि आजमगढ़ का ये हिस्सा, सगड़ी, जीयनपुर का ये भाग और भंवरनाथ से शुरू करके सगड़ी जीयनपुर का ये भाग, मऊ जिले का दोहरीघाट का जो भाग है, गोरखपुर जिले का बड़हलगंज का जो हिस्सा है, उसका संपर्क करते हुए मैं देवरिया जाऊंगा और कल वहाँ कई कार्यक्रम हैं देवरिया जिले में, देवरिया के इर्द गिर्द ही कई कार्यक्रम हैं, वहाँ मैं।
कांग्रेस पार्टी की प्रतिज्ञा यात्रा मिर्जापुर पहुंच गई है। यात्रा में पूर्व राज्यसभा सांसद, पूर्व मंत्री अजय राय और सहित कई नेता यात्रा में शामिल थे। प्रतिज्ञा यात्रा देर रात नगर में निकली और निकल कर सभा कर भाजपा के आड़े हाथों लिया। मिर्जापुर से प्रतिज्ञा यात्रा प्रयागराज के लिए रवाना हो गई है। कांग्रेस की प्रतिज्ञा पदयात्रा के साथ मिर्जापुर पहुंचे पूर्व विधायक अजय राय ने मां विंध्यवासिनी धाम में माथा टेका। मीडिया से बात करते हुए भाजपा पर साधा है निशाना और कहा, सबका साथ सबका विकास का नारा देने वाले सरकार से सभी वर्ग को लोग दुखी हैं। किसान से लेकर बेरोजगार युवकों को सपने दिखाती रही भाजपा सरकार। कहा, हमारी नेता प्रियंका गांधी के नेतृत्व में 2022 का विधानसभा चुनाव जीतकर बनाएंगे सरकार। सरकार बनते ही 8 प्रतिज्ञाओं को पूरा करेगी कांग्रेस।
जो सरकार वर्तमान की चल रही है, इन्होंने बड़ी बड़ी घोषणाएं किया था, बड़े बड़े मैनिफेस्टो लाए थे कि घी खिलाएंगे, क्या क्या बड़ी बड़ी, शायद मैंने सुना है कि 1 किलो घी देंगे हर आदमी को, और क्या क्या बहुत सी ऐसी झूठी बातें कही जो कहीं जमीन पे नहीं आई। हम लोगों ने जो भी कहा, चाहे किसानों का कर्जा माफ, 2009 में मनमोहन सिंह जी की सरकार ने पूरा 78,000 किसानों का कर्जा माफ किया, बिजली का बिल से लेकर जो भी चीजें हम लोगों ने कहा उसे पूरा किया है, और लगातार ये यात्रा आगे बढ़ रही है और प्रियंका गांधी जी के नेतृत्व में निश्चित तौर से कांग्रेस पार्टी मजबूत।
मिर्जापुर का ऐतिहासिक पुरानी दशमी पंचिका भरत मिलाप के मौके पर पूरा शहर जश्न में डूब गया। पूरा शहर सतरंगी रोशनी से नहा उठा। जय श्री राम के जयकारों और भक्तिमय गीतों के बीच राम दरबार की झांकी से ऐतिहासिक भरत मिलाप का आगाज हुआ। आकर्षक झांकियों एवं कलात्मक चौकियों का सिलसिला शुरू हो गया। पूरा शहर भगवान श्री राम व हर हर महादेव के नारों से गुंजायमान हो गया। पूरा नगर भरत मिलाप देखने के लिए उमड़ पाया गया था। रुको।
Uttarpradesh सरकार यूं तो अपराध के खिलाफ और अपराधियों के खिलाफ आए दिन सख्ती दिखाती हुई नजर आती है। सरकार लाख दावे करती है कि Uttarpradesh में अपराध में काफी कमी आई है, लेकिन हमारा नजारा कुछ और ही नजर आता है। दबंगों को ना तो पुलिस प्रशासन का खौफ है और ना ही सरकार के कानून का। आए दिन दबंगों द्वारा कानून की जमकर धज्जियां उड़ाई जाती हैं। वहीं एक ऐसा मामला Uttarpradesh के बलिया से सामने आया है, जहां कार्यक्रम तो श्राद्ध का है, लेकिन मामला कुछ और ही नजर आ रहा है। दरअसल बलिया के उभाव थाना क्षेत्र के तुर्तीपार गांव में एक श्राद्ध कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जहां श्राद्ध कार्यक्रम में तमंचे पर डिस्को का लाइव वीडियो जमकर वायरल हो रहा है। बाहर बालाओं द्वारा डांस तो किया ही जा रहा था, वहीं डांस के बीच एक युवक ने तमंचे के साथ फिल्मी स्टाइल में एंट्री मार दी, तो Uttarpradesh सरकार पर सीधे सीधे सवाल खड़ा कर रही है। वहीं प्रशासन ने वीडियो को संज्ञान में लेते हुए जांच की और आरोपी को गिरफ्तार करने के लिए कहा गया है। शाहजहांपुर जनपद में बाढ़ का संकल्प थमने का नाम नहीं ले रहा, जहां गर्रा खनौद के रामगंगा की नदियों में लगातार जलस्तर बढ़ने से जहां लगातार फसलें नष्ट हो रही हैं, वहीं दूसरी ओर सड़कों में कटान अभी भी जारी है। नदियों का पानी रिहायशी इलाकों में पहुंचने के साथ साथ सड़कों पर बहना शुरू हो गया है, जिसके चलते आवागमन बाधित है।
सबसे दिक्कत तो यह है कि सड़क कट जाएगी और आवागमन बंद हो जाएगा। जोखिम वाली बात ऐसी है, पानी अगर ज़्यादा बढ़ गया तो कभी कभी ये होता है कि किसी के मतलब बह जाने की भी दिक्कत रहती है, संभावना रहती है। और जब पानी बहता रहता है तो आवागमन भी कम होता है, कभी कभी ये होता है कि लूटपाट भी शुरू हो जाती है।
उफान में है, ये कहीं ना कहीं सरकार ने इस पर ध्यान नहीं दिया है। एक लंबे समय के बाद ये बाढ़ आई है, सरकार को पूरा मौका मिला था इस बाढ़ के प्रति आगे जागरूक होकर के ऐसे काम करने का कि लोग कम से कम नुकसान हो। सरकार ने ध्यान नहीं दिया, अधिकारियों ने ध्यान नहीं दिया। बाढ़ग्रस्त लोगों ने मकान बनाए हैं, लोगों के मकान डूब गए हैं। आज महंगाई के मार से आदमी परेशान था, ऊपर से इस बाढ़ ने बहुत परेशान किया। हजारों आदमी रोडों पर झुग्गियाँ डाल के रह रहा है। ये सोचने वाली बात है, सरकार को ध्यान देना चाहिए, उनकी मदद करनी चाहिए।
सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव 27 को अपने संसदीय क्षेत्र आजमगढ़ जाएंगे। कार्यक्रम के संबंध में बाल विधायकों और पूर्व विधायकों और पूर्व सांसदों की बैठक जिलाध्यक्ष के नेतृत्व में हुई। जिलाध्यक्ष हवलदार यादव का मुताबिक सपा राष्ट्रीय अखिलेश यादव दिनांक 27 को पुलिस लाइन से दोपहर 3 बजे आएंगे। रात्रि विश्राम भी जनपद में ही करेंगे। जबकि 28 को श्री दुर्गा जी इंटर कॉलेज सेहदा में 10वीं व 12वीं के 130 उत्कृष्ट मेरिट के छात्र छात्राओं को लैपटॉप वितरित करेंगे।
Uttarpradesh सरकार ने भले ही उपभोक्ताओं के लिए त्वरित समस्याओं का समाधान के लिए ऑनलाइन सुविधा प्रदान की हो, पर अब यही ऑनलाइन सुविधा लोगों के गले का फांस बनता दिखाई दे रहा है। रायबरेली में पान की गुमटी के सहारे किसी तरह परिवार का गुजर बसर करने वाले उपभोक्ता को 2 महीने का 16,18,000 का बिजली का बिल थमा दिया। बिजली विभाग ने बिल मिलते ही उसके पैरों तले जमीन खिसक गई। पीड़ित अपना दुख जगतपुर एसडीओ के और ऊंचाहार एक्सीएन के सुनाया, लेकिन सुनवाई नहीं हुई, जिससे पीड़ित अब काफी परेशान है और अपना बिल संशोधित कराने की गुहार लगा रहा है।
बिजली का बिल जो है हमारा ज़्यादा आ गया है,
अच्छा, कितना आ गया है?
16,18,000 कुछ रुपए हैं।
अच्छा, तो कब जमा किया था इससे पहले?
अगले महीना सर हमने जमा किए थे
तब कितना आया था बिल आपका?
650 रुपये
तो हर महीने जमा कर देते हैं आप?
सर। हाँ, हर महीना अपना बिल दे देते थे।
अच्छा, तो ये अचानक से इतना कैसे आ गया?
अचानक अपने आप जी बिजली वाले आए हैं और टेबल में निकाले हैं बिल और निकल आया है।
अच्छा, तो कहीं गए थे किसी अधिकारी के पास?
पावर हाउस गए थे सर,
क्या बताया?
वहाँ गए थे तो वहाँ इतना ही बिल निकाल दिया है मशीन का, हमने वो बिल।
4 दिन पूर्व हुई बारिश से किसानों की फसलों को नुकसान हुआ है। खेत में कटी पड़ी फसलें हुई हैं जलमग्न और फसलों की दुर्दशा देख किसानों के चेहरे मुरझाए हैं। किसान से बात करने पर झलका है उनका दर्द और प्रशासन से मिलने वाले मुआवजे की देख रहे हैं राह। हथगांव ब्लॉक के सुलेमाबाद मजरे माधवपुर का मामला है ये पूरा।
में कितना नुकसान हुआ लगभग?
लगभग 40 कुंटल तो धान होना था।
लागत कितनी आई थी?
15-15 हज़ार लगभग।
आपने कहीं इसका वो किया है शिकायत?
कहाँ क्या किया जाएगा फिर।
आजमगढ़ जनपद के मुबारकपुर थाना क्षेत्र में भीषण सड़क हादसे में बाइक से जा रहे 3 युवकों की मौके पर ही मौत हो गई। जानकारी के मुताबिक मुबारकपुर थाने के दरियाबाद पुल के पास बाइक अनियंत्रित हो गई थी और ताड़ के पेड़ से बुरी तरह से टकरा गई थी। तीनों युवकों की मौके पर ही मौत हो गई है। सूचना पर पहुंची पुलिस ने युवकों के परिजनों को जानकारी दी। घटना की सूचना मिलते ही मुबारकपुर से लेकर घोसी में कोहराम मच गया है।
ये इस लड़के जो है उसके बुआ के घर शादी थी, तो कुछ सामान पहुंचाने के लिए ये सब पहुंचा करके वापस जा रहे थे घोसी। शादी आज है, वापस घोसी जा रहे थे और सुबह में फिर इन लोगों को आना था।
फिर अच्छा,
हाँ, एक्सीडेंट ही केस है, हाँ, उसमें कोई शक नहीं है।
कब की घटना होगी?
ये 11-11 बजे रात की घटना है,
आप लोगों को पता कब चला?
सुबह 5 बजे।
सुबह भोर में?
हाँ, दरोगा जी फ़ोन किए हैं तो बोल के हम ही रिसीव किए हैं, तो बोले हैं कि मुबारकपुर थाने पर।
अच्छा अच्छा।
खबर आगरा से है, जहां संदिग्ध परिस्थितियों में विवाहिता का शव मिला है। पंखे से फांसी के फंदे पर लटकता मिला है विवाहिता का शव। शव मिलने से परिजनों में हड़कंप मचा है और सूचना पर पहुंचे मायका पक्ष ने ससुरालियों पर विवाहिता की हत्या कर फांसी के फंदे पर लटकाने का आरोप लगाया है। सूचना पर पहुंची स्थानीय पुलिस ने विवाहिता के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। मामला थाना पिठौरा क्षेत्र के अंतर्गत गांव बजरिया का है।
ये मेरी बच्ची है साहब, ये मजरिया में ब्याही थी और उसको दहेज के प्रति मान लो परेशान करते थे, इसलिए उन लोगों ने आज मार के फांसी के फंदे पर लटका दिया।
जी।
ये मतलब उसके चोटे फोटे भी हैं उसके और उसको मारा ही गया है मान लो।
जी। कैसे मारा है उसको?
ऐसा मान लो फांसी भी लगी है और उसको मारपीट भी बहुत ज़्यादा करी है उसकी।
लखीमपुर खीरी में 3 दिन से लापता युवक का शव आज नदी में तैरता हुआ मिला। सूचना पर पहुंची पुलिस जांच में जुट गई है। वहीं लापता युवक का शव मिलने से परिजनों में कोहराम मचा हुआ है। पूरा मामला यूपी के लखीमपुर खीरी के नीम गांव कोतवाली क्षेत्र के पिपरी कला गांव का है। खबर लखीमपुर खीरी का है, जहां आज लापता युवक का शव मिला है। नदी में उतराता मिला है युवक का शव। सूचना पर पहुंची पुलिस जांच में जुट गई है। वहीं लापता युवक का शव मिलने से परिजनों में कोहराम मचा हुआ है। पूरा मामला यूपी के लखीमपुर खीरी के नीमगांव कोतवाली क्षेत्र पिपरी कला गांव का है।
या कैसे खा गए रहे बनावे और तो कहीं हुआ गए तो कहीं हाँ बड़ा ही काम करते रहे।
हम्म। बढ़ई का काम करते थे।
हाँ तो परसों गए तो परसों आए नहीं, तो कल ही पता लगावा गवा तो हुआ पता नहीं लागे।
हम्म।
तो गांव को यहाँ जब गए तो पता लगा, कहे लग सांझी टाइम गए हैं तो 2-2:30 बजे से नहीं ढूंढा गवा तो भैया हुआ नहीं मिले, तो हुआ चप्पल और पैंट मिली तो सक आई गई हुई सकत नदी में।
शाहजहांपुर में चोरों का आतंक थमने का नाम नहीं ले रहा है। लाखों रुपए की चोरी की वारदात को चोरों ने अंजाम दिया है। चोरों ने नकदी सहित लाखों के गहने और जेवरात मौके से चोरी पर कर फरार हो गए हैं। 3 रेलवे क्वार्टर में चोरी और एक खोखा काट कर माल चोर उड़ा ले गए। खबर शाहजहांपुर से है, जहां चोरों के हौसले बुलंद होते नजर आ रहे हैं, जहां लाखों रुपए की चोरी कर चोर मौके से फरार हो गए हैं। जनपद में चोरों का आतंक काफी ज्यादा बढ़ गया है। शाहजहांपुर में चोरों के आतंक थमने का नाम नहीं ले रहा। लाखों रुपए की चोरी को वारदात कर चोरों ने अंजाम दिया है और चोरों ने नकदी सहित लाखों के गहने और जेवरात मौके पर से चोरी कर फरार हो गए हैं। 3 रेलवे क्वार्टर में चोरी की है और एक खोखा काट कर माल चोर उड़ा ले गए हैं।
Uttar Pradesh की अब तक की खबरों में इतना ही। और फिलहाल देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv. नमस्कार।